कीजिए Brajesh Misra का और आप देखना शुरू कर चुके हैं THEDEBATE। बहनों भाइयों, आज देश भर में नौकरियों की एक नई श्रृंखला आई है और विशेष तौर पर मैं जिक्र करना चाहूँगा कि इंडियन आर्म फोर्सेज में यानी भारतीय सेना में नौकरियां खोल दी गई हैं, लेकिन उसका सिस्टम, प्रारूप, तरीका और नौकरी बदल दी गई है। सेना में पैंतालीस हज़ार रिक्तियां आई हैं और ये चार साल में भरी जानी हैं और ये रेगुलर फोर्सेस नहीं होंगी इंडियन आर्मी की, बल्कि इनको अग्निवीर नाम दिया जाएगा और इनमें से 25 परसेंट इंडियन आर्मी के रेगुलर फोर्सेस में लिए जाएंगे, बाकी चार साल के बाद रिटायर कर दिए जाएंगे। इसके अलावा भारत की सरकार ने ये वादा किया है कि वो डेढ़ साल के भीतर दस लाख जो नौकरियां उपलब्ध कराएंगे। तो यानी पैंतालीस हज़ार जॉब्स इंडियन आर्मी में चार सालों में और डेढ़ साल में दस लाख जॉब भारत सरकार अपने कोटे से उपलब्ध कराएगी। ऐसा दावा और वादा आज भारत के प्रधानमंत्री ने और आर्म्ड फोर्सेस के मामले में भारत के रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने किया है। आज की परिचर्चा इसी विषय पर। बहनों भाइयों, बहुत वक्त से इंतजार हो रहा था कि इंडियन आर्म्ड फोर्सेस यानी भारतीय सेनाओं के जो तीनों अंग हैं उसमें बहुत लंबे वक्त से भर्तियां नहीं हुई हैं। इसको लेकर समाज के तमाम क्षेत्रों में चिंताएं प्रकट की जा रही थी, डिफेंस के क्षेत्र में चिंता प्रकट की जा रही थी और सरकार पर इस बात का दबाव था कि वो सेना में भर्ती की प्रक्रिया शुरू करे, निकाले। इस बार भारत की सरकार ने कैबिनेट कमेटी ऑन सिक्योरिटीज़ यानी रक्षा मामलों की जो सर्वोच्च कमेटी है कैबिनेट ने, उसने निर्णय लिया है कि इस बार अब वो चार साल के भीतर पैंतालीस हजार फोर्टी फोर फाइव थाउजेंड अग्निवीर नाम के सैनिकों की भर्ती करेगी। ये भर्ती भारत की सेनाओं की रेगुलर फोर्स से अलग होगी। अब डायरेक्ट रिक्रूटमेंट जवानों का नहीं होगा, ऐसा प्रतीत होता है, क्योंकि अब अग्निवीर के माध्यम से आए हुए सैनिकों को ही आगे रिक्रूट किया जाएगा। What is this अग्निवीर? ये अग्निवीर क्या है? दरअसल भारत सरकार ने जो आज कैबिनेट कमेटी ऑन सिक्योरिटीज ने जो उस मसौदे को पास किया है उसके मुताबिक साढ़े सत्रह साल से इक्कीस साल की उम्र के दसवीं और बारहवीं पास बच्चे इंडियन आर्म्ड फोर्सेस के लिए अप्लाई कर सकते हैं और इनकी संख्या सिर्फ पैंतालीस हज़ार होगी जो चार वर्षों में लिया जाएगा। और इसमें भी महत्वपूर्ण बात यह है कि इन्हें चार साल की सेवा अवधि यानी बहुत छोटी अवधि के समय के लिए रिक्रूट किया जाएगा और फिर इन्हें रिटायर कर दिया जाएगा और इनमें से सिर्फ पच्चीस फीसदी को ही ज़रूरत पड़ने पर रिटेन किया जाएगा। यानी अगर सौ अग्निवीर चयनित होते हैं तो सिर्फ पच्चीस को ही लिए जाने का प्रावधान है, वो भी तब जब ज़रूरत होगी।
और इसमें से छः महीने ट्रेनिंग के कटेंगे, साढ़े तीन साल आप नौकरी करेंगे। कोई पेंशन नहीं मिलेगी, कोई पर्क्स और प्रिविलेज नहीं होगा। एक फिक्स्ड आपको तीस हज़ार रुपया प्रति माह की सैलरी मिलेगी, उसमें से नौ हज़ार रुपये आपके कटेंगे, नौ हज़ार भारत की सरकार कंट्रीब्यूट करेगी। फिर चार साल बाद आप जब रिटायर होंगे तो आपको एक मुश्त एक सेवा निधि दे दी जाएगी, पेंशन जैसी किसी चीज़ के लिए आप एलिजिबल नहीं होंगे। और इसमें से भी जो रिक्रूट होंगे 25% को इंडियन आर्म्ड फोर्सेज में लिया जाएगा। इसका मतलब ये कि डायरेक्ट रिक्रूटमेंट अब बंद, नो, अब जो भी एंट्री होगी अग्निवीर के माध्यम से होगी। अब इनमें से जो चयनित होके इंडियन आर्म्ड फोर्सेज में जाएंगे, चार साल की नौकरी करने के बाद जिनका चयन रेगुलर के लिए होगा, वो भारतीय सेना के अंग कहलाएंगे। तो भारतीय सेना ने भर्ती प्रक्रिया में पूरी तब्दीली ला दी है, कंप्लीट चेंज कर दिया है। ये फायदेमंद है, नुकसानदायक है, इससे युवाओं को लाभ मिलेगा नहीं मिलेगा, ये आगे डिबेट का विषय हो सकता है। दूसरी तरफ भारत की सरकार ने ये दावा किया है, प्रधानमंत्री के ऑफिस के Twitter हैंडल पर ये क्लेम किया गया है कि अगले डेढ़ साल के भीतर भारत की सरकार विभिन्न विभाग, पीएसयूज और बैंकों के माध्यम से 10 लाख जॉब्स उपलब्ध कराएगी। इसकी प्रक्रिया जल्द शुरू करने की भी बात आ, सरकार, केंद्र सरकार की तरफ से कही गई है। तो अब नौकरियों का जो मुद्दा था, उन मुद्दों को सरकार ने एड्रेस करने की कोशिश की है। मैं चाहता हूं कुछ स्टेटमेंट आप सुन लें ताकि ये अग्निवीर और ये 10 लाख जॉब्स पर से कंफ्यूजन खत्म हो और फिर इस पर चर्चा को हम आगे बढ़ाएंगे।
भारतीय सेनाओं को विश्व की बेहतरीन सेना बनाने के लिए उस दृष्टि से आज कैबिनेट कमेटी ऑन सिक्योरिटी ने भी एक ऐतिहासिक फैसला किया है। आज का अग्निपथ नामक एक ट्रांसफॉर्मेटिव योजना हम ला रहे हैं, जो हमारी आर्म्ड फोर्सेस में ट्रांसफॉर्मेटिव चेंजेज लाकर उन्हें फुली मॉडर्न और वेल इक्विप्ड बनाएगी।
कि 10 लाख सरकारी भर्तियां अगले 18 महीने में पूरी की जाएं, ताकि जिन जिन विभागों में कोई पद खाली है उनको भरने का काम भी किया जाए और देश के लाखों युवाओं को 10 लाख सरकारी नौकरियां मोदी सरकार 18 महीने में भरने जा रही है।
सेना और सेना से जुड़े हुए विषयों पर उनके उत्थान के लिए लगातार काम किया गया है। इस योजना के लॉन्च होने से जो देश के नौजवान हैं वो चार साल तक सेवा में अपनी सेवाएं दे पाएंगे।
ये तो समाज के लिए ठीक भी नहीं है, उस परिवार के लिए भी ठीक नहीं है, ये किसी स्थिति में ठीक नहीं कहा जा सकता। नौकरी पैंतीस साल की उम्र तक है, सेना में तो पैंतीस साल तक ही रहता है। इसका मतलब ये है दो करोड़ से घट के दस लाख, मतलब एक साल में सात लाख, दो करोड़ में एक घट के सात लाख, इसका मतलब ये है एक करोड़ तिरानवे लाख है वो फेक था।
तो रोजगार पर हो रही आज की परिचर्चा बेहद महत्वपूर्ण है। संजीव मिश्रा भारतीय जनता पार्टी से हैं, उमाशंकर पांडे कांग्रेस से हैं, अमित तिवारी बेरोजगार अभ्यर्थी हैं, अमिता वाजपेयी भी बेरोजगार अभ्यर्थी हैं, प्रफुल्ल बख्शी जी बहुत ही जाने माने डिफेंस एक्सपर्ट हैं और अजय चतुर्वेदी जी भी बहुत ही प्रख्यात रक्षा विशेषज्ञ हैं। बहुत शुक्रिया आप सभी का इस कार्यक्रम में मेरे साथ सम्मिलित होने के लिए।